सुनीताच कीचैन में आपका स्वागत है मैंने सर्टियों में खाया जाने मला लड़ू बनाया है इसे शरीर में गर्मी बनी रहती है और इमनियूटी सिस्टम को बढ़ाता है आप मेरे तरीके से लड़ू बना करके खाया मैंने 50 ग्राम के करीब गोंद ले लिया है और 400 ग्र किसमी से 100 ग्राम काजू और 100 ग्राम बदाम हमने ले लिया है, 50 ग्राम के करीब हमने पोस्ता दाना ले लिया है, और उसके बाद ये 50 ग्राम के करीब मैंने माखाना ले लिया है, तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं, मैंने कैसे करके बना हैं, आप इसको जरूर बना करके ख भूने के बाद इसको प्लेट में आप निकाल लें आप इन सर्दियों में ये लड्डू बना करके जरूर खा आप इसको इसको श्टोर करके भी रख सकते हैं और एक महना तक इसको खा सकते हैं इसको देखें हमने निकाल लिया उसी में फिर से मैंने आदा चमच के करीब घी कम ज्यादा अपनी पसंद के अनुसाब कर सकते हैं यह हमने 50 ग्राम के करीब माखाना ले लिया था माखाना को हमने डाल दिया इसको भी हल्का भूल लेंगे ज्यादा देर तक ने भूलना है कि हलका साइज यह थोड़ा सा कुणकुड़ा हो जा इसमें मखाना में दिखे किसी-किसी में उच्छिलका उसका लगा रहा था आप इसको देख करके जरूर निकाल ले यह दिके भूना हुआ चला गया है मैंने तीन से चार मिनट तक इसको भूजा है भून करके निकाल ले आ पीस में मैंने जो 50 गराम के कड़ी गड़ी ले लिया था लंबर मर स्लाइस में अमने काटा था वह और 50 गराम के करीब किसमीश सभी को डाल करके इसको भी दो से तीन मिनट तक इसको भून ले ज्यादा निकाल ले इसका हलका हलका खुस्पू जब नारियल का आने लगे तो ऐसको एसको बूद लिया है थोड़ा थोड़ा करके इसको अच्छे से भून के निकाली अगर एक साथ में आप ज्यादा डाल देंगे तो उसका अच्छा से खीलेगा नहीं गोल इसलिए थोड़ा थ्रवा करके भूले आप मेरे चैनल पर नाया है तो मेरे वीडियो के ज्यादा ज्यादा लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये ड्याफ आप चाहे तो छोड़ भी सकते हैं इन दोनों को हिसना नहीं है ये ऐसे ही आप अलग से प्लेट में निकाल ले इसमें भी हलका हलका देखें दो से तीन मिनट तक इसको भी भूनेंगे तो हलका हलका खुसू आने लगता है आप जो भी सारा कुछ भून रहा है तो मिडियम फ्लेम में बुने हाइफ लेम में बिल्कुल ना भूने में उनना हुआ चला गया आप ग्यास को आप बंद कर दे बंद करने के पाद मिक्सी का जयान ले ले उसमें बदाम और काजू डर दरा इसको पोड़ बना ले फायन पोडर बिलकुल नहीं बनाना है दिखें दर दर पॉडर बन चुका है आप इसको कटोरा में निकाल ले हमने पोस्ता दाना और डेसिकेटड कोकोरनट जिसमें रखा था जिस कटोरे में उसी में रखे हैं उसके हाद ये माखाना इसको अभी पॉडर बना ले उसके बाद हम किस्मिस और गड़ी गोला को जो हमने भून करके रखा था उसको भी हलका दरदरा पॉडर बना लेंगे इसमें दस हमने इलाइची डाला है और एक चमज के करे गोल मरीज हमने डाला है डाल करके इसको भी पॉडर बना ले देखे इसका भी पॉडर बना लिया ह आप चाहे तो फाइन पॉडर भी बना सकते हैं लेकिन फाइन पॉडर बनाने के बाद उतना अच्छा उसका टेस्ट नहीं आता इसलिए अलका दरदरा ही कुटे तो ज्यादा बेहतर मैंने दो चमज के करीब घी डाला है यह आप चाहे तो ज्यादा भी डाल सकते हैं घी डालने के बाद यह देखे बिघल चुगा है 400 ग्राम जो हमने गूड लिया था वह इसमें डाल दे डालने के बाद आप चाहे तो इसको कद्दू कस करके भी डालते हैं लेकिन हमने थोड़ा मोटा मोटा ही डाला डालने के बाद जब तक में बिघल रहा है तब तक में यह जो हमने भून करके रखा था इसका बहुत बड़ा बड़ा दाना है आप इसको पीसे नहीं पीसने के बात पहुत एक्तम फाइन पॉडर बन जाता है इसलिए मैंने एक ग्लास ले लिया एक ग्लास से हलका हलका इसको उपर से दवाते हुए छोटा-छोटा टुकडा कर ले इस देखे एकदम अच्छे से गूर पिघल गया इसका हमको दो तार की चासनी या एक तार की चासनी नहीं बना रहा है खाले गूर सारा पिघल जा है पिघलने के बाद यह देखे एकदम परफेक्ट एकदम बन चुका है अब इसमें हमने जो पॉडर बना करके रखा था सभी द्राइफ्रूट्स का थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम डालते जाएंगे डालने के बाद इन सभी को मिला ले मखाना उपर से हमने डाला है आप दरदरा कोटेंगे तो लड्डू देखने में बहत ही अच्छा लगेगा आप फाइन पॉडर बनाएंगे तो देखने में उ अच्छे से सब मिल चुका है मिलने के बाद इसका थोड़ा सा थंड़ा होने थे ज्यादा थंड़ा नहीं करना है थोड़ा सा थंड़ा होने तो उसके बाद आप इसका लड्डू बना क्योंकि ज्यादा गरम गरम का लड्डू बनाएंगे तो फिर रहात जलने का चांस रह ऐसे ही करके एक एक करके पूरा बना लें आप इन सर्दियों में मेरे तरीके से ये ट्राइफूर्स के लड़ू जरू बना करके खाए यह बहुत ही तागत देगा अपने पूरे परिवार को बना करके खिला है आप सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद